हम कोई भी सेट आपको बताएंगे, एक क्वेश्चन बताएंगे लेकिन उससे अनेक क्वेश्चन बनेंगे, कोई जल्दीबाजी नहीं। जो भी सिखाएंगे बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शानदार, बहुत ही अलग, बहुत ही जबरदस्त सिखाएंगे। क्योंकि बच्चों हम लोग हर बार बहुत ही साधारण, बहुत ही असाधारण ऐसा रिजल्ट नहीं देते हैं, देते हैं भाई बहुत ही टॉपर, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। ठीक है, आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं, कुछ वीडियोज मिल जाएंगे। ठीक है, जल्दीबाजी से कोई लेना देना नहीं होता बच्चों। एक ही प्रश्न को समझिए, अगर उस प्रश्न को आप सही तरह से समझते हैं तो उसी प्रश्न के माध्यम से आप
पढ़ लो तुम डियर, एग्जाम है नियर, बात मेरी मानो। पढ़ लो तुम डियर, एग्जाम है नियर, बात मेरी मानो। हो आना ही पड़ा बच्चों, एग्जाम अब है करीब। हो आना ही पड़ा बच्चों, एग्जाम अब है करीब। पढ़ाई अब से होगी और भी इतनी अच्छी, जिससे रिजल्ट होगा और भी इतनी अच्छी। ओ मेरे डियर, पढ़ लो तुम डियर, बात मेरी मानो। ओ हो आना ही पड़ा बच्चों, एग्जाम अब है करीब।
तो बच्चों चलिए आज शुरू करते हैं मॉडल सेट 3 का सॉल्यूशन। बहुत ही गर्दा, बहुत ही अलग, बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आज मैं इसको समझाने वाला हूं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मॉडल सेट मेरे पीछे है, पहला क्वेश्चन ये आ चुका है बोर्ड पे। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन क्या है इसको देखते हैं। देखिए एक लड़का है, एक लड़का है जो समतल दर्पण के सामने 100 सेंटीमीटर की दूरी पर खड़ा है। लड़के और प्रतिबिंब के बीच की दूरी क्या होगी? लड़के और प्रतिबिंब के बीच की दूरी तो कैसे बताएंगे बच्चों? देखिए ध्यान से, ये हो गया लड़का, ये क्या हो जाएगा बच्चों? ये हो गया लड़का और ये हो गया आईना। अब यहीं पे क्या बनेगा? प्रतिबिंब। तो ये लड़का इस प्रतिबिंब से कितनी दूरी पे है भाई? 100 सेंटीमीटर पे। कितना है? 100 सेंटीमीटर पे। तो इसके अंदर में क्या बनेगा बच्चों? प्रतिबिंब बनेगा। वो जो प्रतिबिंब है वो कितनी दूरी पे होगा? ये भी 100 सेंटीमीटर में होगा। ध्यान से देखिए कि जैसे ये आईना है, हम जितना पीछे जाएंगे तो आईने के अंदर जो बंदा है मेरा वाला डुप्लीकेट, वो भी उतना पीछे जाएगा ना। तो हम अगर 100 सेंटीमीटर इधर आएंगे तो वो भी किधर जाएगा? 100 सेंटीमीटर उधर जाएगा। तो कुल मिला के डिस्टेंस कितना हो जाएगा बच्चों? 100 और 100 मिलके कितना हो गया? 200 सेंटीमीटर। देखिए कहीं है 200, ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न को बच्चों। दूसरा प्रश्न है, एक वस्तु अवतल दर्पण के सामने 10 सेंटीमीटर पर रखा है, जबकि दर्पण की फोकस दूरी, फोकल लिखा है गलती से मिसप्रिंट हुआ है, फोकस दूरी कितना है 20 सेंटीमीटर, तो प्रतिबिंब बनेगा कहां बनेगा? चलिए इसको हम बना के दिखा देते हैं, बहुत ही आसान सवाल है बच्चों। देखिए अगर ये न्यूमेरिकल में आ जाए तो इसको आप कैसे बनाइएगा, बनाने का आपको तरीका हम दिखाते हैं। चलिए इसको छोटा कर दिए इधर बाबू। हमारे पास क्या दिया हुआ है, हमारे पास है अवतल दर्पण। तो ध्यान से देखिए बाबू, हमारे पास फोकस होना चाहिए, यू होना चाहिए और भी होना चाहिए। क्या दिया हुआ है, तो फोकस दूरी कितना है 20 सेंटीमीटर, तो फोकस दूरी हमारा एफ में हो जाएगा 20 सेंटीमीटर, और ये हमेशा माइनस में होता है बच्चों, ये हमेशा फोकस दूरी किसमें होता है, माइनस में होता है, तो माइनस बीस सेंटीमीटर। और बोला है वस्तु जो है वो 10 सेंटीमीटर दूर, वस्तु यानी यू, वस्तु की दूरी है 10 सेंटीमीटर, ये हमेशा माइनस में होता है। तो कह रहा है प्रतिबिंब कहां बनेगा, प्रतिबिंब यानी भी के बारे में बताया जा रहा है। देखिए इस क्वेश्चन को आपको हम समझा रहे हैं कौन से माध्यम में, न्यूमेरिकल के माध्यम में बना के। बहुत कोई शॉर्ट में बता देता, भाई शॉर्ट में नहीं बताएंगे, बहुत ही जानकार है, बहुत बार टॉपर दे चुके हैं। तो चलिए देखें, यहाँ पे दर्पण सूत्र हम लोग प्रयोग करेंगे बच्चों, दर्पण सूत्र, दर्पण सूत्र का प्रयोग करेंगे। दर्पण सूत्र होता है one by F equal to one by U plus one by V. One by F, F की जगह पे हम लोग कितना बैठा देंगे बाबू, माइनस बीस, और यू के जगह पे माइनस दस, और v का v हम लोग लिख देंगे। अब ध्यान से देखिए, माइनस दस को इधर लाएंगे तो माइनस दस को जब लेके आएंगे बाबू वो प्लस एक बटा दस बन जाएगा, इधर माइनस एक बटा बीस रह जाएगा और ये एक बटा बी हो जाएगा। दस और बीस का एलसीएम कितना हो जाएगा बाबू, बीस। तो दस से देंगे दो बार में, बीस से देंगे एक बार में, इस तरह से एक बटा भी, और दो में एक गया तो एक बटे बीस, और इस तरह से वन बाई भी, और भी का क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिए तो बीस। ध्यान से देखिए बच्चों, भी का साइन पॉजिटिव है, दर्पण है, दर्पण में भी से ही मतलब है, अगर भी से मतलब नहीं है तो आप m निकाल लीजिए बाबू, m बराबर होता है माइनस भी बटा यू, और माइनस का माइनस भी का मान देख लीजिए कितना है बीस, और u का मान कितना है बाबू माइनस दस, माइनस माइनस कैंसिल काट देंगे ये दो। M का मान आगे देखिए कुछ नहीं तो क्या है प्लस है, m का मान जैसे प्लस आ जाता है तो आपको बताना है वो आभासी होगा, और जो आभासी होता है वो हमेशा सीधा होता है। M का मान से पता चलता है बाबू, ध्यान देना, m का मान माइनस हो तो वास्तविक उल्टा, और m का मान प्लस हो तो आभासी और सीधा। अब प्रश्न को उठा के ले आते हैं बाबू, चलो ये रहा प्रश्न। अब प्रश्न क्या कहता है ध्यान से तुम लोग देखना, क्या कहता है।
देखो एक वस्तु है, अवतल दर्पण के सामने 10 सेंटीमीटर पर रखा है, जबकि दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर, तो प्रतिबिंब बनेगा। कैसा बनेगा आपको बता दिए, m का साइन क्या आया था, m का साइन प्लस आया था, प्लस यानी आभासी और सीधा। देखिए आभासी है, सीधा है और बड़ा। बड़ा क्यों आया बच्चों? क्योंकि m का जो मान निकाले थे वो 2 आया था। 2 का मतलब क्या है, वो बिंब से दुगना है। बिंब अगर 10 सेंटीमीटर है तो प्रतिबिंब 20 सेंटीमीटर का है। बिंब अगर 100 सेंटीमीटर है तो प्रतिबिंब कितना हो जाएगा, उसका डबल 200 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो m का मान 2 था, यानी हम कह सकते हैं वो जो प्रतिबिंब है वो आभासी होगा प्लस साइन के लिए, और जो आभासी होता है वो सीधा होता है और बड़ा होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा बच्चों, सही उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग बनाएंगे कॉन्सेप्ट समझ के। तो चलिए बच्चों देखते हैं दूसरा प्रश्न। चलिए इसके बाद वाला जो प्रश्न है बच्चों वो एकदम आसान प्रश्न है। देखिए question number three, question number three है किस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र विस्तृत होता है। विस्तृत का अर्थ होता है किस दर्पण के अंदर बहुत बड़ा एरिया होता है जिसको हम देख सकते हैं। हमारे पास अवतल दर्पण है, उत्तल उत्तल दर्पण है। ध्यान से देखिए आपके सामने एक फिगर मैंने रखा है। अब देखिए ये जो है बाबू ये एक उत्तल दर्पण है, पीछे देखिए पूरा बिल्डिंग, एक बिल्डिंग नहीं दिख रहा है, इसके अंदर दूसरा बिल्डिंग, उसके बगल वाला बिल्डिंग, बिल्डिंग सब कितना बड़ा होता है और शीशा तो कितना छोटा है, देखिए रहे हैं आप। तो यानी इस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र क्या होता है, बहुत ही बड़ा होता है। इसको कौन सा नाम से जानते हैं हम लोग, इसको जानते हैं उत्तल दर्पण के नाम से। इसीलिए इसका प्रयोग किया जाता है बाबू, वाहनों में किया जाता है पीछे का दृश्य देखने के लिए, बाइक सब होता है ना, लुकिंग मिरर जिसको कहते हैं। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों, ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, किस दर्पण का दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है, तो आपको जवाब सीधे मार देना है भाई उत्तल दर्पण का। किसका हो जाएगा, उत्तल दर्पण, यानी ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, एक लेंस की क्षमता 2.5 डायप्टर है, कितना है, 2.5 डायप्टर। देखिए डी का साइन अगर प्लस है बच्चों तो वो हो जाएगा उत्तल लेंस, यानी अभिसारी लेंस। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस के नाम से जानते हैं, इंग्लिश में कहते हैं कन्वेक्स लेंस। और अगर डी का मान बच्चों माइनस रहता है, डी को हमेशा मीटर में लिखा जाता है, किसमें लिखा जाता है, मीटर में, हमेशा मीटर में रहता है भाई, डायप्टर इसको बोलते हैं। माइनस रहने से हो जाएगा वास्तविक उल्टा, और प्लस रहने से आभासी और सीधा हो जाएगा। और प्लस होता है अवतल लेंस में, और सॉरी प्लस रहता है उत्तल लेंस में और माइनस रहता है हमेशा अवतल लेंस में। ये चीज याद करके रखिए, प्लस है तो अभिसारी लेंस है यानी उत्तल लेंस है, और माइनस है इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चों, वो माइनस रहने से क्या हो जाएगा, माइनस रहने से अवतल लेंस हो जाएगा। चलिए देखते हैं एक लेंस की क्षमता 2.5 2.5 डायप्टर है तो ये लेंस क्या होगा? ये लेंस हमारा हो जाएगा उत्तल लेंस, क्योंकि पॉजिटिव डायप्टर किसमें होता है? उत्तल लेंस में होता है बच्चों। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। किस लेंस की फोकस, किसी लेंस का फोकस आभासी होता है? देखिए लेंस का बोल रहा है आभासी होता है, तो एकमात्र वो लेंस क्या ऑप्शन देख लीजिए जरा, ऑप्शन क्या क्या दिया है बाबू? पहला अवतल लेंस, दूसरा है उत्तल लेंस, तीसरा है अवतल दर्पण। भाई दर्पण तो लेंगे ही नहीं, इसको ऐसे काट देते हैं, लेंस का बात कर रहा है। तो हमारे पास ए और बी इन दोनों में से किसी का काम करेंगे, ठीक है, सभी तो होने वाला है नहीं कभी। तो देखिए बाबू अवतल लेंस और उत्तल लेंस, उत्तल लेंस जो है ना बाबू ये वास्तविक और उल्टा भी बनाता है और आभासी और सीधा, इसके पास छह गो प्रॉपर्टीज होता है, मतलब ये छह तरह का प्रतिबिंबों को रख सकता है अपने पास, जबकि अवतल लेंस के पास दो ही प्रॉपर्टी होता है, दोनों ही प्रॉपर्टी में ये क्या करता है, आभासी और सीधा रखता है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा वायु से, और एक चीज इसमें क्या ध्यान देना बच्चों, देखिए अवतल दर्पण का सारा प्रॉपर्टीज उत्तल लेंस के पास घुस जाता है, उसी तरह का उत्तल दर्पण का सारा प्रॉपर्टीज अवतल लेंस के पास चला आता है बाय डिफॉल्ट। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, वायु में गमन करती प्रकाश की किरण जल में तिरछी प्रवेश करती है। भाई जल में जब तिरछी प्रवेश करती है, ये जल हो गया बाबू, चलिए इधर से गिर रहा है ये, ध्यान से देखिए बाबू किस तरह से बता रहे हैं। देखिए ये है प्रकाश किरण तिरछा जाएगा, जाना चाहिए ऐसे, लेकिन ये अभिलंब की ओर ऐसे गिर जाता है, ये झुक जाता है इधर, ठीक है। जब कोई भी प्रकाश किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम की ओर जाती है तो ये अभिलंब की ओर झुक जाती है, लेकिन जब कोई प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाती है तो अभिलंब से दूर हट जाती है। तो इस तरह से प्रश्नों को पूछा जा सकता है। तो अभी देखिए वायु है विरल माध्यम और जल है सघन माध्यम, तो ये झुकेगा, अभिलंब से दूर तो हटेगा नहीं, अभिलंब की ओर झुकेगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा बच्चों, सही उत्तर हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर प्रश्न देख लेते हैं, उससे पहले तो कचरा साफ कर लेते हैं, बहुत हो गया है। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर सात को देखते हैं, क्या कहता है, रेटिना द्वारा नेत्र पर, रेटिना पर किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है। देखिए हमारे आंखों में, आप किसी का आंख में घुस के देखिएगा तो आपका प्रतिबिंब उसकी आंख पे नजर आएगा। कहां पे? दृष्टि पटल पे, और दृष्टि पटल को रेटिना के नाम से जाना जाता है। और कैसा बनता है? हमेशा उल्टा बनेगा, वास्तविक और उल्टा, यानी पहला नंबर इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर आठ, पक्ष्माभी पेशियों के दुर्बल होने से कौन सा दृष्टि दोष उत्पन्न होता है? देखिए पक्ष्माभी पेशियां कमजोर कब होती है? जब कोई आदमी या औरत ज्यादा एज का होने लगता है बाबू, तो उसका अंदर का सारा मटेरियल बोले तो सारा अंग कमजोर होने लगता है। तो आंख का भी जो अंग है वो भी क्या होगा, कमजोर होगा। उसी में ये जो पेशियां पाई जाती है, पक्ष्माभी पेशियां, ये भी कमजोर होने लगती है। जब ये कमजोर हो जाती है तो आंखों में रोग उत्पन्न होने लगता है, सही से दिखाई नहीं देने लगता है। इसको जरा दूर दृष्टिता के नाम से जाना जाता है। इसमें अवतल भी आ जाता है, उत्तल भी आ जाता है, निकट दृष्टि दोष भी आ जाएगा और दूर दृष्टि दोष भी आ जाता है। इसीलिए बायफोक्सी लेंस का प्रयोग करते हैं इसको साफ करने के लिए, इसको ठीक करने के लिए। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बच्चों, अगर पूछे नेत्र द्वारा या पक्ष्माभी पेशियों के दुर्बल होने से कौन सा दृष्टि दोष उत्पन्न होता है, तो भाई निकट भी होता है, दूर भी होता है, और ऑप्शन नंबर सी में दोनों भी दिया है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर सी, यानी दोनों। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला स्लाइड ये रहा बच्चों। क्वेश्चन क्या कहता है, आंख की उत्तल लेंस की वक्रता बदलने से कौन सा मांसपेशी मांसपेशी सहायता करती है। आंख में देखिए, हमारे आंख में तो उत्तल लेंस ही है ना, तो जब इसका हम लोग क्या करते हैं, वक्रता बदलते हैं भाई, जूम आउट या जूम इन करते हैं, तो उस समय कौन सहायता करेगा, सिलियरी पेशी, हाथ की पेशी। भाई हाथ से क्या करेगा भाई, हाथ से जूम करेंगे इसे, नहीं जूम हो जाएगा क्या हाथ से? हाथ से तो कोई काम ही नहीं है, तो हाथ का तो होगा ही नहीं। पैर क्या, जब हाथ से नहीं हुआ तो पैर से काम करेंगे क्या, तो पैर भी तो नहीं होगा, हाँ, इनमें से कोई तो होगा ही नहीं। यानी सिलियरी जो पेशी है बच्चों, ठीक है, पक्ष्माभी पेशी, इसी के द्वारा क्या करते हैं हम लोग, आंखों का वक्रता त्रिज्या को कंट्रोल करते हैं। अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर टेन, नेत्र के किस भाग में प्रतिबिंब का निर्माण होता है। देखिए हमारा आंख है, आंख में बहुत सारा भाग होता है भाई, पारितारिका होता है, ठीक है, आइरिस जिसे कहते हैं, पुतली होता है, दृष्टिपटल होता है। पूछ रहा है कहां पे प्रतिबिंब बनता है, तो बच्चों प्रतिबिंब बनता है दृष्टिपटल, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है रेटिना, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। विद्युत धारा किस यंत्र से मापा जाता है, पूछा जा रहा विद्युत धारा। देखिए यहाँ पे एक यंत्र लगाए हैं, इस यंत्र को कहा जाता है बच्चों वोल्ट मीटर, और इसी की सहायता से विद्युत धारा, सॉरी इसको वोल्ट मीटर बोलते हैं, लेकिन हमें इसमें क्वेश्चन में बोला गया है विद्युत धारा मापना। विद्युत धारा मापने के लिए एमीटर का प्रयोग करते हैं, जबकि वोल्टेज को या विद्युत विभव को मापने के लिए हम लोग वोल्ट मीटर का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे विद्युत धारा दिया है, यानी इसका जो ऑप्शन नंबर बी है बच्चों, ये सही उत्तर हो जाएगा एमीटर। लेकिन इसी में प्रश्न को थोड़ा उलझा दिया जाता है। क्या उलझा दिया जाता है बच्चों, बोला जाता है कभी कभी, देखिए ध्यान दीजिएगा, कभी कभी क्या बोला जाता है भाई, विद्युत धारा का पता लगाने के लिए कौन सा यंत्र चाहिए या कौन सा यंत्र का प्रयोग करते हैं। तो देखिए इसमें जो ऑप्शन है बच्चों, ये एमीटर और ये गैल्वेनोमीटर, ये दोनों का काम है विद्युत धारा से ही।
दोनों का काम किससे है? विद्युत धारा से। तो ये क्या करता है बाबू, ये मेजर करता है कितना है, ठीक है, उसमें पता, पता लगाने का काम तो गैल्वेनोमीटर करेगा, और ये कितना उसमें जा रहा है धारा उसको बतलाता है एमीटर, और उसके अंदर धारा थोड़ा सा भी है कि नहीं, जरा सा है कि नहीं, उसका पता लगाने के लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग हम लोग करते हैं, इसीलिए इसका प्रयोग जनित्र में किया जाता है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर से धारा का पता लगाया जाता है, और धारा को मापा किससे जाता है? विद्युत विद्युत धारा को किससे मापा जाता है? एमीटर से। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हमेशा बच्चों को इसमें क्या हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता है, जरा सा भी कंफ्यूजन नहीं रखना है। अगर धारा मापना है एमीटर और पता लगाना है तो उसके लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग करते हैं। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न क्या है बच्चों, ध्यान से देखिए भाई। बारहवां प्रश्न है, प्रतिरोधकता का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? प्रतिरोध का नहीं बोला है, प्रतिरोध का ओम होता है, लेकिन प्रतिरोधकता का होता है ओम मीटर। यानी अगला प्रश्न क्या है बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर तेरह देख लीजिए बच्चों। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं चुंबक के किस ध्रुव से प्रकट होती है? बोल रहा है वो चुंबक है जहां पे नॉर्थ और साउथ होता है, निकलता कहां से बाबू? नॉर्थ से निकलता है, यानी उत्तरी ध्रुव हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन, हम कोई भी सेट आपको बताएंगे, एक क्वेश्चन बताएंगे लेकिन उससे अनेक क्वेश्चन बनेंगे, कोई जल्दीबाजी नहीं, जो भी सिखाएंगे बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शानदार, बहुत ही अलग, बहुत ही जबरदस्त सिखाएंगे। क्योंकि बच्चों हम लोग हर बार बहुत ही साधारण, बहुत ही असाधारण ऐसा रिजल्ट नहीं देते हैं, देते हैं भाई बहुत ही टॉपर, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। ठीक है, आप रिजल्ट चेक कर सकते हैं, कुछ वीडियोज मिल जाएंगे। ठीक है, जल्दीबाजी से कोई लेना देना नहीं होता बच्चों। एक ही प्रश्न को समझिए, अगर उस प्रश्न को आप सही तरह से समझते हैं तो उसी प्रश्न के माध्यम से आप अनेक प्रश्नों का जो हल है वो आसानी से कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, कोई दिक्कत नहीं। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं चुंबक के किस ध्रुव से निकलती है, अगर कोई पूछे उत्तरी ध्रुव से, तो घुसती कहां पे है भाई? दक्षिण में। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? पूछा जा रहा कौन सा कथन। Option number A C four SO four. देखिए बच्चों, ये ऐसा होता नहीं है बाबू, यहाँ सीए होना चाहिए। कैल्शियम सल्फेट का जलीय विलयन नीला रंग का होता है, सही बात है। Na2, Na2 कभी गैस नहीं हो सकता बाबू, क्योंकि ये क्या है, धातु है, होना क्या चाहिए, NO2। अब बोलेगा सर आपको कैसे पता? बाबू देखो किताब पढ़ाते हैं, एनसीईआरटी का हर एक लाइन हमको याद है, इसीलिए पूरा कॉन्सेप्ट बता देंगे ये क्या गलती किया है मॉडल सेट छापने के लिए। तो हम आपको बता देते हैं बाबू, मॉडल सेट में कहीं भी कोई गलती है उसको हम ढूंढ के बहुत ही अच्छी तरह से समझा देंगे आपको। तो ध्यान से रखिए इस मॉडल सेट को। Na2 gas का रंग भूरा होता है, एकदम सही। ऑप्शन नंबर सी दोनों एकदम सही भाई, दोनों सही है, डी से कोई लेना देना नहीं है। चलिए देखते हैं, और मैं आपको लिख के देना चाहता हूं बच्चों, आप पूरा यूट्यूब में छान लीजिए, देख लीजिए, जिस तरह से हम लोग सॉल्यूशन करवाते हैं इस तरह का कोई सॉल्यूशन नहीं करवाता है, सब जल्दीबाजी में उड़ा देता है, जिसके कारण आपका नंबर, आपका कॉन्सेप्ट सही से क्लियर नहीं हो पाता है। तो ध्यान से देखिए हर एक प्रश्नों को।
कितना लॉजिकल बताएंगे। देखिए बच्चों इसके बाद, ठीक है, यहाँ पे देखिए कुछ फिगर भी दे दिए हैं आपको समझाने के लिए। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है क्वेश्चन नंबर 15, भाई चिप्स के पैकेट में विकृत गंधिता से बचने के लिए कौन सी गैस डाली जाती है? विकृत का नाम ही होता है खराब होना, खराब होने से बचाने के लिए कौन सा गैस हम लोग डालते हैं भाई? ऑक्सीजन तो खराब कर देता है, हाइड्रोजन का तो प्रयोग ही नहीं करते, कार्बन डाइऑक्साइड तो होता ही नहीं है, यानी नाइट्रोजन है, इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देखते हैं मीथेन का दहन, जब हम मीथेन गैस को जलाते हैं तो भाई कौन सी अभिक्रिया होती है? उष्माक्षेपी होती है, उष्माशोषी होती है, दोनों होती है कि इनमें से कोई? भाई दोनों साथ साथ कभी होगा क्या? कोनो रेडॉक्स अभिक्रिया है कि उपचयन और अपचयन साथ साथ हो जाए? भाई यहाँ बात कर रहा है उष्माक्षेपी उष्माशोषी, दोनों कभी साथ साथ नहीं होगा। ये उत्तर है तो वो दक्षिण है, दोनों साथ में कभी सट नहीं सकता है। चलिए तो मीथेन गैस को जब जलाते हैं बच्चों तो उससे क्या निकलता है? उष्मा निकलता है। जिस ऊर्जा से, जिस अभिक्रिया से उष्मा का उत्सर्जन हो उसे उष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा बच्चों? सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न, दीवारों पर सफेदी करने के लिए किसका उपयोग होता है? दीवारों पे, आप बोलिए सर दीवारों में तो चूना का उपयोग कर, भाई वही चूना का फॉर्मूला पूछा जा रहा है। तो सी ए सी ओ थ्री ये तो कैल्शियम कार्बोनेट, ये तो होने वाला है नहीं बाबू। सी ए ओ एच टू ये बुझा हुआ चूना, और ये है बिना बुझा हुआ चूना, और ये तो सी एस ओ फोर, इसका तो हम लोग प्रयोग नहीं करेंगे। हमारे पास दो ही ऑप्शन है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस और सी ए ओ। बाबू देखो पेंट जब करेंगे पानी नहीं डालेंगे तो पेंट होगा क्या? ये सूखा का तो प्रयोग ही नहीं करेंगे, हम लोग करेंगे गीला का, बुझा हुआ चूना। सी ए ओ एच टू का होल ट्वाइस, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चों? बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या है बच्चों, ध्यान से देखिएगा। भाई कह रहा है प्राकृतिक सूचक का उदाहरण। चलिए तो फिगर देख लेते हैं। देख लो तो बाबू, ये प्राकृतिक सूचक है हल्दी, इसी को हल्दी बोलते हैं। इससे पता लगता है कि वो अम्ल है कि क्षारक। अब किस तरह से सर? देखो बाबू, जब आपका शर्ट में हल्दी का दाग लग जाए तो अब अगर साबुन घस देते हैं तो हल्दी का रंग लाल में चेंज हो जाएगा। अगर हल्दी का रंग लाल हो गया तो क्षारक हो गया, और हल्दी को हटाना है तो आप नींबू निचोड़ दीजिए, एसिड, एसिड के साथ कोई रिएक्शन नहीं करता है, ठीक है। अगर हल्दी का पीला रंग, पीला रंग पीला ही रह जाए तो वो हो जाएगा क्या बापू? वो हो जाएगा अम्ल। और पीला रंग लाल में परिवर्तित हो जाए, लाल रंग अगर हो जाए तो फिर वो हो जाएगा क्षारक। ये याद करके रखिएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद भाई देखते हैं लास्ट प्रश्न क्या है। लास्ट प्रश्न इसमें बोला गया है, ध्यान से देखिए बच्चों, इनमें से कौन प्रबल क्षारक नहीं है? प्रबल नहीं है भाई, ये प्रबल क्षारक है NaOH, KOH भी प्रबल क्षारक है, CaOH भी प्रबल क्षारक है, यानी इनमें से कोई नहीं इसका सही उत्तर हो जाएगा, ये नहीं होगा, क्योंकि ये तीनों में OH है बाबू, OH, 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 ये तो क्षारक को बता दिया। और सोडियम, पोटासियम, कैल्शियम, बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है, तो यानी ये तो दुर्बल हो ही नहीं सकता, ये तो प्रबल है, तो यानी इनमें से कोई नहीं, इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं बच्चों अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न क्या कहता है बाबू, ध्यान से देखो। NaOH का उपयोग होता है भाई, देखो NaOH का, NaOH का उपयोग कहाँ होता है? ईंधन बनाने में, पीवीसी में, साबुन तथा अपमार्जक में। बाबू साबुन तथा अपमार्जक बनाने में NaOH का यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है। मेथनोइक अम्ल किसमें उपस्थित होता है? देख लो जरा, फिगर भी देख लो भाई। मेथनोइक अम्ल ये कहाँ दिख रहा है, ध्यान से देखो, इतना बड़ा बड़ा कर दिए हैं। ये लाल चींटी है बाबू, और लाल चींटी के डंक में मेथनोइक अम्ल पाया जाता है और नेटल के पौधे में भी पाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, ये जो मेथनोइक अम्ल है वो नेटल के पौधे और चींटी के डंक में पाया जाता है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बच्चों वो क्या हो जाएगा? लाल चींटी, नेटल, यानी दोनों, <clears throat> ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। स्वतंत्र अवस्था में पाया जाने वाला धातु, भाई जो स्वतंत्र होता है, जो क्या होता है, स्वतंत्र होता है, उस धातु का नाम हमसे पूछा गया है। चलिए हम लोगों से ही पूछा गया है। गोल्ड होता है, सिल्वर भी होता है, भाई दोनों होता है, गोल्ड और सिल्वर बहुत ही कम अभिक्रियाशील है, इसीलिए स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है। तेईस नंबर प्रश्न देखते हैं, धातु जल के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस उत्पन्न करती है? भाई धातु जल के साथ अभिक्रिया करेगी तो हाइड्रोजन गैस देगी। क्वेश्चन नंबर 24, स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु जो स्वतंत्र होता है, देखिए जो अभिक्रियाशील होगा वो कभी स्वतंत्र नहीं होगा बाबू, जो अभिक्रियाशील नहीं होता है वही स्वतंत्र अवस्था में इस दुनिया में पाया जाता है। चलिए तो यही है C U A G A U, ठीक है, सी यू मतलब कॉपर, ए जी माने सिल्वर, ए यू मतलब सोना। स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला धातु भाई देखिए मरकरी होगा नहीं होगा, ब्रोमीन होगा नहीं होगा, क्लोरीन होगा नहीं होगा, कॉपर, देखिए कॉपर अभी पढ़े ना ऊपर में, देखिए बाबू मरकरी से एक क्वेश्चन याद आ गया, कौन सी धातु है जो कमरे के ताप में द्रव अवस्था में पाई जाती है? धातु बोले तो मरकरी और धातु बोले तो ब्रोमीन, ठीक है, ये द्रव अवस्था में रहती है, बाकी नहीं रहती है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं बाबू, क्वेश्चन नंबर 26, 26 क्या कहता है? निम्न में से कौन सा कथन असत्य, असत्य पूछा जा रहा है भाई। हीरा, ग्रेफाइट, फुलरीन, कार्बन का प्रूफ है, एकदम सत्य है, बिल्कुल सत्य है। ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, एकदम ही सत्य है। हीरा सबसे कठोरतम पदार्थ है, ये भी तो बिल्कुल सत्य है। इसका मतलब ये भाई नहीं पढ़ने से भी पता लग जाएगा असत्य है, देख लेते पढ़ के। कार्बन में समाव्यता का गुण नहीं पाया जाता, एकदम गलत है। कार्बन के अंदर समाव्यता का गुण पाया जाता है, इसीलिए तो उसके पास इतने यौगिक है, इतने असंख्य यौगिक उसके पास बनते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27, आवर्त सारणी में बाईं से दाईं ओर जाने पर निम्न प्रवृत्ति दिखाई देती है। भाई तत्वों की धात्विक प्रवृत्ति बढ़ती है, बाईं से दाएं जाएंगे। चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं अब <clears throat> ये जो है पीरियोडिक टेबल को देख लेते हैं बाबू, ये पीरियोडिक टेबल है, ठीक है, देख लो ध्यान से, नहीं देखे हो तो ठीक है। चलो अब दिखा दिए, अब इसका आंसर भी दिखाते हैं, ठीक है।
ध्यान से देखो क्या कहता है, क्या कहता है, ध्यान से देखो भाई। तत्वों की धात्विक प्रवृत्ति बढ़ती है क्या? क्या हम आगे जाएंगे धातु मिलेगा? उधर अधातु होता है, इधर धातु होता है, हम उधर घसकेंगे तो क्या धातु मिलेगा? नहीं ना मिलेगा, यानी ये हमारा सही उत्तर नहीं होगा। संयोजकता में वृद्धि होती है क्या? जब आगे जाते हैं संयोजकता में वृद्धि होती है? तो बोलेगा हाँ सर संयोजकता में वृद्धि होती है, पहले एक था फिर दो हो गया फिर तीन हो गया, तो जाने में बढ़ता है फिर बीच में घट जाता है। और परमाणु का आकार बढ़ेगा नहीं, कभी नहीं बढ़ेगा, क्योंकि वो अधातु बन रहा है, अधातु का आकार छोटा होता है, धातु का आकार बड़ा होता है। चलिए ऑप्शन नंबर डी देखते हैं, तत्वों की क्षारीय प्रवृत्ति बढ़ती है, भाई गलत है, जब हम उधर घसकेंगे तो अम्लीय प्रवृत्ति बढ़ती है, धातु होगा तभी ना क्षारीय प्रवृत्ति बढ़ेगी। चलिए ऑप्शन नंबर सी भी देख लेते हैं, परमाणु का आकार तो नहीं होगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, इसका लास्ट बोले तो 28, ऐसे तो 40 गो है। पादप में जल का वहन, जल बोले तो जाइलम, ठीक है, ये तो एकदम आसान सवाल है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है बच्चों, ध्यान से देखिएगा। मछली, मछली जल की रानी है और जीवन इसका पानी है। अब इसके बारे में क्या सवाल आ गया, ध्यान से देखिए क्या बोला जा रहा है। मछली के हृदय के बारे में बोला जा रहा है। मछली के हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी है, कितना कोष्ठक होता है, बड़ा अलिंद और निलय का बात किया जा रहा है। तो भाई इसमें दो गो होता है, दो ही गो कोष्ठक होता है। हम लोगों के अंदर, मानुष के अंदर होता है चार गो, ठीक है, और मेढक के अंदर होता है तीन गो। चलिए निम्न में से किसका संबंध उत्सर्जन तंत्र से? उत्सर्जन तंत्र आधारी निस्यंदन एकक एकदम सही है, कोशिका गुच्छ ये भी सही है, चयनित पुनर्वशोषण ये भी सही है, यानी इसमें सभी हो जाएगा बच्चों। इसका जो सही उत्तर है वो क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ध्यान रखिएगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या कहता है, इकतीस नंबर, रक्त दाब किस यंत्र से मापा जाता है? हमारे अंदर जो खून का संचरण होता है कैसे मापा जाता है, जरा फिगरवा दिखा देते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिए आप लोग भी, हमारे पास सारा चीज मुहैया है। देखिए बच्चों ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ये है। अब डॉक्टर में <clears throat> डॉक्टर के पास देखे होंगे भाई, गला में लटका लेता है लंबा नियर और सीधे जाके हृदय दिल में जाके चिपकाता है और बोलता है भाई आपका खून ऐसे चल रहा है, आपका खून धीरे है, आपका सांस जल, ज़्यादा जल्दी चल रहा है, ये धड़कन जो है तेज है या कम है, सारी चीज़ों का वर्णन इसी के माध्यम से की जाती है। तो क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, रक्तदाब किस यंत्र से मापा जाता है, तो इसको बोलते हैं बाबू स्फेग्नोमैनोमीटर। इसमें एगो ऐसे करके बाईं में जो होता है ना, वो कपड़ा लगा दिया जाता है, कपड़ा को बांध दिया जाता है और ऐसे करके एगो रहता है मुट्ठा नियर, उसमें हवा भरता है, फुलाता है और इसको टाइट करता है और उसके बाद उसमें चेकअप करता है। उससे पता लगता है कि मशीन रहता है, उस मशीन से पता लगता है कि आपके अंदर रक्तदाब किस तरह से मापा जाता है। और वो जो आपको दिखाए उसको स्टेथोस्कोप बोलते हैं, उसमें दिल की धड़कन मापा जाता है। और ये जो होता है स्फेग्नोमैनोमीटर, इससे खून का संचरण पता लगता है। यहाँ पे बायों में इस तरह से बांध दिया जाता है और उसको फुलाता है, टाइट हो जाता है, उसके बाद इससे चेकअप करता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 32, कौन सा हार्मोन अधिवृक्क ग्रंथि से स्रावित होता है? अधिवृक्क से होता है बाबू एड्रीनल। चलिए वृद्धि हार्मोन की कहां से स्रावित होता है? वृद्धि हार्मोन अगर आपसे कोई पूछे कि भाई वृद्धि हार्मोन कहां से स्रावित होता है, तो आपको क्या जवाब देना है? आपको जवाब देना है पीयूष ग्रंथि से। किससे होता है बच्चों? पीयूष ग्रंथि से। विषाणु जनित रोग क्या है भाई? विषाणु जनित, विषाणु से होता है भाई H I V AIDS. Option number A हो जाएगा, वाट नहीं होगा क्योंकि ये होता है आलू में और फंगस के कारण होता है, ये तो होगा नहीं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न क्या कहता है बच्चों, ध्यान से देखिए। प्लेसेंटा की संरचना होती है, तो ये होती है बच्चों तस्तरी नुमा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। निम्न में से कौन जीवाश्म का उदाहरण है? जीवाश्म ट्राइबोलाइट, नाइट्रिया, आगे और भी है राजा सोरस। भाई राजा सोरस ये नाम सब बड़ी खतरनाक है, लेकिन इतना जान लीजिए इसका जो सही उत्तर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सभी, सभी क्या है? जीवाश्म ईंधन के उदाहरण है। ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक उष्णन जो है के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है भाई? देखो ग्लोबल वार्मिंग, विश्व उष्णन, विश्व को गर्म कैसे किया जा रहा है, कौन सा गैस के माध्यम से किया जा रहा है? तो CO2 के माध्यम से किया जा रहा है। CO2 जितना ज्यादा होगा उतना ज्यादा हमारा जो विश्व है वो गर्म होगा, बड़े बड़े ग्लेशियर पिघलने पिघलेंगे और जम और समुद्र का जो जल स्तर है वो भी क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। चलिए निम्न में से कौन सा कृत्रिम पारितंत्र का उदाहरण है बाबू? कृत्रिम पारितंत्र खेत, बागवानी, दोनों, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए पारितंत्र मतलब क्या होता है? एक तरह का पर्यावरण बनाना। तो कृत्रिम, भाई खेत तो मानुष से बनाता है, भगवान थोड़ा बना दिया, प्राकृतिक नहीं बना दिया है। बागवानी बगीचा कौन भगवान बना देगा क्या? नहीं ना, ये सब मनुष्य बनाता है, मनुष्य बनाता है, ठीक है, इसीलिए इसको बोला जाता है कृत्रिम पारितंत्र। चलिए देखते हैं लास्ट प्रश्न, अंतिम प्रश्न ये रहा बोर्डवा पे, ध्यान से देखिएगा बच्चों। बायोगैस का मुख्य घटक, बायोगैस के अंदर होता है methane gas, option number C इसका सही उत्तर हो जाएगा बच्चों। तो आपको बताना है वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा और अपने दोस्तों तक हो सके तो इसको शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।